कभी कभी हमारा मन होता है कि कुकिंग में हम ज़्यादा तामझाम ना करें, kitchen में ज़्यादा देर ना खड़ा रहना पड़े और कुछ अच्छा सा खाने को मिल जाए, चटपटा भी हो, स्वादिष्ट भी हो और मतलब मन भर जाए, इस तरीके का कुछ हम खाना चाहते हैं। वही आज मैं बनाने वाली हूँ। So hello everyone, welcome back to my channel. Jar में मैंने डाल दिया है लहसुन। लहसुन मैंने यानी पत्ते वाला लहसुन आपको डालना है। डालना है यहाँ पे हरी मिर्च, अदरक और खूब सारा धनिया। और इसका हम पेस्ट बना लेंगे थोड़ा सा पानी डाल के। पानी की ज़रूरत पड़े तो एक आध चम्मच आप डाल सकते हो। यहाँ हमने ले लिया गेहूँ का आटा। गेहूँ के आटे में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ कटा हुआ मेथी। मेथी को मैं इस तरीके से कट करके रख लेती हूँ जब मेरे पास टाइम होता है। तो मेथी के पत्तों को आप पहले धो लें, उसके बाद में कट करें बारीक बारीक, उसके बाद में ऐड करें। साथ में ऐड कर दिया आधा कटोरी बेसन। बेसन ऐड करने के बाद में जो हमने मसाला तैयार किया है जार में, वो ऐड कर देंगे। और उसके बाद में सारा ही मसाला मतलब ऐड कर देंगे। इससे बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनता है आपका पराठा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। आप इस तरीके से बना के ज़रूर देखिएगा। साथ में यहाँ पे ऐड कर दिया है अजवाइन, सफ़ेद तिल और हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया जीरा पाउडर और डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा हम भुना जीरा पाउडर। इन सारे मसालों के साथ में ऐड कर देंगे हींग भी, क्योंकि हींग डालना ज़रूरी है। इसमें हमने बेसन ऐड किया है और मेथी का पत्ता है, तो डाइजेशन के लिए भी सही रहता है, स्वाद के लिए भी अच्छा आता है, स्वाद भी अच्छा आता है हींग से। स्वाद अनुसार नमक डाला है, दही डाल दिया है। दही को थोड़ा सा पतला करके फेंट के डाला है मैंने और एक चम्मच हमने यहाँ पे तेल भी ऐड कर दिया है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच चीनी। चीनी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, पर डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, सारी ही टेस्ट को बैलेंस करेगा ये, क्योंकि मेथी के पत्ते से हम बना रहे हैं और बाकी मसाले हैं तो सारे ही टेस्ट को ये बैलेंस करता है चीनी। बहुत ज़्यादा आपको नहीं डालना है, बस एक छोटा चम्मच डालना है। और अगर फिर भी आपको नहीं पसंद है तो आप बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, इसका बिना भी बना सकते हैं। पर अगर आप कभी भी आप पराठे में इस तरीके के पराठे बनाते हैं और उसमें चीनी ऐड नहीं करते तो एक बार ज़रूर ऐड करके देखिए, आपको बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगेगा। टेस्ट अलग ही लेवल का होता है, बिल्कुल मीठा नहीं लगेगा आपको। ऐसा डर हो कि मीठा लगेगा, बिल्कुल मीठा नहीं लगेगा। सारी ही टेस्ट को बैलेंस करता है, सारी चीज़ों को जो हमने ऐड किया है ना आटे में मसाला, मेथी, सब चीज़ों को बैलेंस करता है। तो आप डाल के ज़रूर देखिएगा एक बार, आपको बहुत अच्छा लगेगा। इस तरीके से आपको डो लगा लेना है, मतलब जो रोटी के लिए हम डो लगाते हैं ना, तो उससे थोड़ा सा हार्ड आपको ये डो लगाना है और 15 से 20 मिनट के लिए आप इसे रेस्ट के लिए छोड़ दीजिए। और उसके बाद में 15 से 20 मिनट यहाँ पे हो चुका है, मैंने ढक्कन हटाया है और इसे एक बार अच्छे से और मसल लिया है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये पराठे बनाने के बाद में आपको किसी भी तरह का सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं है। घर में दही हो, अचार हो या चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बहुत ही यम लगते हैं, आप ज़रूर बना के देखिएगा। मैं यहाँ पे चार तरह के पराठे पराठे बनाने वाली हूँ एक ही डो से, मतलब शेप में। बाकी टेस्ट में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि आटा हमारा जो है वो सेम ही रहने वाला है।
पर अगर हम लेयर वाले पराठे बनाते हैं, परत वाले पराठे बनाते हैं तो काफ़ी देर तक सॉफ्ट बने रहते हैं, जैसे ट्रायंगल हो गया या स्क्वायर हो गया, इस तरीके के पराठे अगर हम बनाते हैं तो काफ़ी देर तक सॉफ्ट बने रहते हैं। अगर आप गरम-गरम खाते हो तो क्रिस्पी करारे होते हैं और अगर लंबे समय तक आपको रखना है तो सॉफ्ट हो, हो जाते हैं, मतलब बहुत ही अच्छा रहता है। इस तरीके से नहीं हो जाता जैसे चूई हो जाता है ना पराठे, उस तरीके से नहीं हो जाता है, बहुत ही अच्छा बना रहता है, इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा बना रहता है अगर आप लेयर वाले बनाते हो तो। यहाँ पे मैं एक पराठा लच्छेदार भी बना रही हूँ, तो ये भी काफ़ी समय तक मतलब सॉफ्ट रहता है, चूई नहीं होता है। तो इस तरीके का भी आप ट्राई कर सकते हो। और जो हम सर्कल पराठे बनाते हैं, मतलब जल्दीबाजी में होते हैं तो फटाफट से हम बस रोटी जैसा बनाया और बटर या तेल या घी जो भी जिस भी तरह से आप सेकना चाहें उस तरीके से सेक लेते हैं हम। तो वो जल्दीबाजी में बन तो जाता है, मतलब जल्दी बन जाता है, पर उसका टेस्ट अलग ही आता है। और जो हम लेयर वाले पराठे बनाते हैं ना, तो वो जो है वो थोड़ा सा मतलब वैसा रहता है, क्रिस्पी भी रहता है और सॉफ्ट भी रहता है। तो आप थोड़ा सा मेहनत करके आप बना सकते हो लेयर वाले पराठे। बस यहाँ पे सारे पराठों को मैंने बना लिया है और यहाँ पे एक पराठा मैं और बना के आप सबको दिखा दे रही हूँ। उसके बाद में यहाँ पे हम सेक लेंगे। सबकी अपनी चॉइस होती है पराठे एंजॉय करने का, यानी सबका अपना एक टेस्ट होता है। आ, कोई दही के साथ या कोई अचार के साथ, चटनी के साथ या चाय के साथ, रायते के साथ, जैसे भी आपको पसंद हो उस तरीके से आप इस पराठे को एंजॉय कर सकते हो। बहुत ही अच्छा लगता है और ये पराठे अपने आप में ही स्वाद से भरपूर हैं। इतने सारे मसालों के साथ मैंने इस पराठे को बनाया है, तो इसमें ज़्यादा कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी अगर आप जिस भी तरह से पराठे एंजॉय करते हो उस तरीके से कर सकते हो। बहुत ही टेस्टी बनते हैं पराठे, एक बार बना के ज़रूर देखिए। और मैं अपनी बात करूँ तो मुझे चाय के साथ पराठे बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, चाय और अचार के साथ में, चाहे वो ये पराठे हों या फिर सिंपल पराठे हों जो हम सिंपल आटे से बनाते हैं, वो पराठे भी मैं चाय और अचार के साथ में एंजॉय करती हूँ, मुझे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। पराठे डालने से पहले एक चम्मच तेल आप तवे पे ज़रूर डालें, उसके बाद पराठे डालें और उसके बाद में इसे क्रिस्पी करारी होने तक दोनों तरफ से तेल लगा के आप सेक लें। तेल, बटर, घी जो भी आप पसंद करते हो वो आप लगा के सेक सकते हो। मैंने आज यहाँ पे मूंगफली का तेल यूज़ किया है। मूंगफली के तेल में भी पराठे बहुत अच्छे बनते हैं। और उसके बाद में इसे क्रिस्पी करारी होने तक हम सेक लेंगे। तेल थोड़ा सा ज़्यादा ही आप डालिए पराठों में, दोनों तरफ से मतलब अच्छे से लगाइए तेल, तो वो काफ़ी अच्छे बनते हैं, क्रिस्पी बनते हैं। तेल कम कभी-कभी हम डालते हैं ना, उसकी वजह से भी पराठे हमारे चुई हो जाते हैं। तो तेल थोड़ा सा पराठे अगर बनाते हैं तो तेल थोड़ा सा ज़्यादा ही डालिए, मतलब दोनों तरफ से सिक जाए इतना डालिए, ऐसा नहीं कि तलना है हमें, तलना नहीं है, पर पराठे में थोड़ा सा तेल आप डालेंगे तो, ज़्यादा डालेंगे तो मतलब वो अच्छा बनेगा। अगर कम डालेंगे तो वो फिर चुई हो जाता है बाद में। और हर तरफ से हमें इस तरीके से दबाते हुए पराठों को सेक लेना है ताकि कच्चे ना रहें कहीं से भी। अगर आप गरम-गरम इंजॉय करना चाहते हो तो आप मीडियम आंच पे पराठों को सेकें। मीडियम आंच पे पराठे सेकते हैं ना इस तरीके से दबाते हुए तो बहुत ही क्रिस्पी करारे बनते हैं। अगर आप जैसे बना के रखना चाहते हो कि बाद में आप इंजॉय करना चाहते हो तो आप तेज़ आंच पे बना सकते हो फटाफट से। पर अगर आप गरम-गरम इंजॉय करना चाहते हो तो फिर मीडियम आंच पे ही इसे सेके दबाते हुए। तेज़ आंच पे सेकेंगे तो वो फिर जलने लगता है, क्रिस्पी करारे नहीं बनते हैं पराठे, फटाफट जलने लगते हैं, कलर जल्दी आ जाता है तो वो अच्छा स्वाद नहीं देता है। थोड़ा सा टाइम लेके पराठों को हम सेकते हैं ना, अगर क्रिस्पी करारी करना है तो, तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है। उम्मीद करूँगी पराठे की रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। पहली बार मेरे चैनल पे हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे ही मेरे चैनल के साथ में बने रहिएगा। Thank you so much for watching.